भारत की दर्ती पर जन्मा एक ऐसा वीर जिसका नाम सुनकर बड़े बड़े हुकुमरानों की सल्तनते का पुड़ती एक ऐसा करारा युद्धा जिसकी सत्ता ने हिंदुस्तान से मुगल हुकुमत का नामों निशान मिटा दिया संपूर्ण भारत पर हिंदु हुकुमत जमाने वाले अटक से कटक तक की दर्ती पर जिसके नाम का बगवा लहराता था उस वीर का नाम है चत्रपती शिवाजी महराज तो आईए जानते हैं चत्रपती शिवाजी महराज के अंसुने सच्चे इतिहास को उम्मीद हैं आपने इस वीडियो को लाइक जरूर किया होगा तो चलिए शुरू करते हैं चत्रपती शिवाजी महराज का जन्म 19 फरवरी सन 1630 को महराष्ट्र के शिवनेरी किले में हुआ यह वो वक्त था जब दिल्ली सहीत लग बग आदे भारत पर मुगलों के कट्टर सुल्तान अवरंग जेब की हुकुमत थी और दक्षन भारत पर आदिल सह और कुतुप सह जेसे सुल्तानों ने कबजा जमा रखा था इस वक्त तक भारत में एक भी सोतंत्र हिंदू रज्य नहीं बचा देश धर्म मंदिर हिंदू और गायों को खत्रे में देख मत्र 15 साल की उम्र में चत्रपती शिवाजी महराज ने संपूर्ण भारत पर हिंदू हुकुमत जमाने की पर्दिग्या ली और इसी उदेश्य से सिवाजी महराज निकल पड़े अपनी सेना बनाने पर 15 साल के बालक का साथ बला कौन देता इसलिए उन्होंने अपने दोस्तों को अपने साथ लिया और बीजापुर की मुस्लिम सल्तनत पर दावा बोल दिया मत्र 16 साल की उम्र में शिवाजी महराज ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर तोरना के किले को विजई कर लिया इस किले से शिवाजी महाराज को बहुत बड़ा खजाना हाथ लगा इस खजाने से महाराज ने अपनी एक सेना बनाई और इसी सेना के बल पर शिवाजी महाराज ने अगले दो वर्सों में पुरंदर कॉंडाना चाकन और राजगड जेसे विशाल किलो पर अपनी हुकूमत क विश्तार किया और अपनी सेना के साथ कौंकन पर चड़ाई की मुगल इलाकों पर पहली बार कोई हिंदू राजा तलवार लेकर आया था मराठा सेना ने मुस्लिम सुबेदारों को मार कर कौंकन कल्यान जैसे नगरों पर भगवा धुज तान दिया चालिस किले नो सामंत और साथ हजार सेना के सरदार शिवाजी महराज ने बीजापूर की सलतनत पर दावे बोल बोल कर उसे पूरा खोकला कर दिया अपनी सल्तनत खत्म होते देख बीजापूर का सुल्तान अली आदिल शह काप गया उसने अपने सेनापती अफजल खान को एक बड़ी सेना देकर शिवाजी महराज के इलाके में बेजा शिवाजी महराज इस समय परताब गड़ किले में थे 2016-69 को अफजल खान अपने विशाल लसकर के साथ सीधे परताब गड़ की तरफ निकल पड़ा हिंदू गव इस्तरी बच्चे और ब्रामनों का कतलियाम करते हुए उसका लसकर मेदान में उतरा हाती सरी के अफजल खान के इरादे महराज को धोके से मारने के थे इसी वजह से उसने महराज के समक्स एक संदी प्रस्ताव रखा अगले दिन महराज की अफजल खान से मुलाकात हुई गले मिलने के बहाने लंबे चोड़े अफजल खान ने शिवाजी महराज को दबोच लिया और उनकी पीठ में खंजर से वार किया परन्तु कपड़े के नीचे लोहे का कवच पहने शिवाजी महराज ने अपना बाग नख निकाल कर अफजल खान को वही के वही चीर डाला अफजल खान के मरते ही उसकी तमाम सेनाए हवा की रफतार से भाग निकली परन्तु महराज पर हमले से नाराज मराठे भागती हुई अदिल शाही सेना से बिढ गए और गुस्से से लबरेज भगवी तलवारों ने आठ हजार दुस्मनों को गाजर मूली की तरह काट डाला अवजल खान द्वारा मंदिरों के विद्वन्स का गुस्सा शिवाजी महराज ने बीजापुर की सल्तनत पर उतारा इश्वी सन 1660 तक शिवाजी महराज ने बीजापुर के चोथाई हिस्से पर कबजा कर लिया सल्तनत के किले द्वस्त हो गए जागीरे लुट गई और सल्तनती सेनाई लड़ लड़ कर बरबाद हो गई दक्कन की सल्तनत को रक्त से नहला कर महराज ने अपनी सेनाओं को कोलापुर की तरफ कूच करने का आदेश दिया मराठो की गरजती हुई सेना दक्कन के खुले मेदान में उतरी और पनहाला सहित एक एक कर दक्कन के सतरा किलो को विज़ई कर लिया इस विशन 1660 की रात आदिल शहा को उसके गुप्त चरों ने सूचना दी कि शिवाजी महराज पनहाला किले में है और इस समय उनके पास मात्र 600 सेनिक है मोके का फाइदा उठा कर आदिल शहा ने सिद्धी जोहर को दस अचार की सेना के साथ पनहाला बेजा मध्य रात्री तक सिद्धी जोहर ने पनहाला किले को गेर लिया उसकी सेनाए किले के चारों तरफ फेल गई ऐसी विकट स्थती में महराज ने बड़ी चतुरई से काम लिया उन्होंने कई दिनों तक दुश्मन सेना का अनाज खत्म होने का इंतजार किया और 13 जुलाई की रात ठकी हुई दुश्मन सेना को चकमा दे कर महराज सभी मावलों को लेकर पनहाला किले से निकल गए भनक लगते ही दुश्मन सेना महराज के पीछे निकल पड़ी महराज 300 मावलों के साथ आगे बढ़ चुके थे और इधर बाजी प्रभू देश पांडे के नेतरत्वों में बाकी बचे मात्र 300 मावले दस हजार दुस्मनों से भिड़ गए ये युद्ध आज तक के इतिहास का सबसे भयानक युद्ध सिद्ध हुआ मात्र 300 मावले पूरी रात शत्रुओं से लड़ते रहे सुबे तक उन्होंने 5000 से अधिक दुस्मनों को मार डाला बीजापूर की सल्तनत को तबाहा करने के बाद शिवाजी महराज ने मुगल इलाकों पर चड़ाई करना आरंब किया इस विशन 1657 को शिवाजी महराज ने एहमद नगर के मुगल थानों पर धावा बोला और एक एक कर इस इलाके की तमाम मुगल चोकियों को तबाहा कर डाला जजिया कर गोहत्या पर विराम लगाते हुए शिवाजी महराज अपनी सेनाओं के साथ आगे बढ़ते गए और जुन्नार के मुगल ठिकाने पर चड़ाई कर दी परंतु यह बात औरंग जेब बरदास्त नहीं कर पाया उसने शिवाजी महराज को काबू में लाने के लिए अपने मामा साइस्ता खान के नितरत्व में एक लाख पचास हजार मुगल सेनिकों का लसकर महराश्ट की तरफ भेजा जनवरी सन 1660 की रात शाइस्ता खान भारी लाव लसकर के साथ पूरे पहुचा और पूरे नगर को अपने कबजे में ले लिया